हे गाइस वालकम पीर माई चैनल सामर बनाने के लिए पोचा लगी मीची एक छोटी चमच हल्दी पाउडर एक छोटी चमच कस्मीन लाजमीच पाउडर आटसनों लैसन करिया एक मीडियम साइस कर्ची सरसो का तेल एक छोटी चमच सामर मासाला नमक स्वादरूसार दो टमाटर, तीन छोटी काजर, एक मीडियम साइस आलू, दो छोटी प्याज, एक बॉल लोकी, तीन भटे दस से ग्यारा कड़ी पत्ता, चासू की लाल मीच, एक शूटी चमच राई, इमली पानी, दनिया पत्ती, एक बॉल तॉर की दाल, इसे मैंने वाच करके 15 मिट पहले पानी में भीगो कर रखा है, इस बॉल से मैंने दाल ली है सबसे पहले कूकर में आपको तेल डालना है, तेल गरम होने के बाद में आपको लेस्न की कलियर डालना है, और आदे मिनिट बाद आपको हरी मिच डालना है हरी मिच डालने के बार में आपको इसमें प्यास डालना है 5-6 सेकेंड बार में आपको इसमें गाजर डालना है गाजर डालने के बार में आपको इसमें आलू और टमाटा डालना है अच्छे से मिक्स करने के बाद में आपको इसमें लूकी डालना है और भटे डालना है और अच्छे से मिक्स करके आपको से तीन से चार मिर्ट आपको से सेखना है तीन से चार मिर्ट बाद आपको इसमें डालमेची पाउडर डालना है खल्दी पाउडर डालना है कश्मीरी लालमेच पाऊडर डालना है और नमक स्वादणूसा डालना है और अच्छे से मिक्स करना है फिर आपको इसमें सामर मसाला डालना है और इमली का पानी डालना है तुवर दाल इसमें डालना है और फिर इसमें पानी अट करना है मैं इसमें पोने दो ग्लास पानी एड़ कर रही हूँ अभी आपको इसमें बहुत जादा पानी नहीं डालना है अच्छे से मिक्स करने के बाद में आपको कूगल का ढखकन लगा कर तीन से चार वैसल लेनी है कूगर ठंडा होने के बाद में आपको इसका ढखकन निकालना है और वेजिटेबल्स और दाल अच्छे से कुक हो गए हैं अब आपको इसे अच्छे से मिक्स करना है लो मीडियम फ्लेम पर रखकर आपको इसमें गुनगुना पानी डालना है पानी आप अपने हिसाब से ले सकते हैं इसे लगातर आपको मीडियम लो फ्लेम पर अच्छे से मिक्स करना है तड़की के लिए आपको दो चमच सरसू का तेल, राई, कड़ी पत्ता और सूखी लाल मिच आपको डालना है और फिर आपको इसमें सामभर दालना है हाई फिलेम पर सामभर को आपको 5-6 मीडियम अच्छे से मिक्स करना है मैं इसमें एक ग्लास से ज़्यादा गुडबुना पानी एड़ कर रही हूँ सामभर बन के तैयार है अब आपको इसमें धन्यापती डालना है अगर आपको इस रेसिपी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए थैंक यू पर वाची